facebook नॉर्मली कोई भी कंटेंट को रीच दे रहे हैं, अगर हर एक कंटेंट आपका नॉर्मल रीच पर जा रहा है, आपका कंटेंट शेयर नहीं हो रहा है, तो आपका वीडियो, आपका reels कभी आगे जाएगा ही नहीं। कुछ दिनों बाद आपका जो पेज है या प्रोफाइल है वो रुक जाएगा। शुरू शुरू में आपका reels पाँच हज़ार, दस हज़ार, दो हज़ार, एक हज़ार ऐसा व्यूज़ आएंगे और धीरे धीरे अगर उसका कोई शेयर नहीं बढ़ा तो वो धीरे धीरे करके बीस पच्चीस में आ जाएगा। हेलो दोस्तों, welcome to a new video. दोस्तों, अगर आपका facebook पेज अभी तक वायरल नहीं हुआ तो इस वीडियो को आप देखिए, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही एक इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो पर जो जो पॉइंट्स के बारे में मैं बताने वाला हूँ, हर एक पॉइंट्स आपके लिए, आपका facebook पेज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपना facebook पेज को वायरल करना चाहते हो और वहाँ से व्यूज़ लेकर अर्निंग करना चाहते हो तो, और अगर आपको ये सब नहीं चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है। अगर आप देखना चाहते हो तो वीडियो को फुल्ली देखो, स्किप करके मत देखना, क्योंकि इस वीडियो का हर एक पॉइंट बहुत ही इम्पोर्टेंट है और मैं रिसर्च करके बनाया, क्योंकि आप लोग को मैं अपना रिसर्च वाला जो वर्क आप लोगों के सामने प्रेजेंट करना चाहता हूँ। पिछले वीडियो पर मैंने बताया था मेरा जो नया facebook पेज है वो कैसे वायरल हुआ। उस पेज का हर एक video viral हुआ, वायरल होने के साथ साथ उसका वॉच टाइम कंप्लीट हो गया और कुछ दिन बाद उसका फॉलोअर्स भी कंप्लीट हो गया। मोनेटाइजेशन इशू नहीं है और facebook पेज का मोनेटाइजेशन रिव्यू में चला गया। तो दोस्तों, अगर आप पिछले वीडियो को अभी तक नहीं देखा तो पिछले वाला वीडियो को आप देख लीजिए और वो वीडियो देखने के बाद इस वीडियो को देखिए। तो चलिए दोस्तों, बिना देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं 100% गारंटी के साथ कह सकता हूँ, अगर ये सब पॉइंट्स को आप फॉलो करोगे तो आपका facebook पेज वायरल होगा ही होगा। और इनमें से कोई भी पॉइंट को आप मिस करोगे, वहाँ पर कुछ गलती करोगे तो आपका facebook पेज का भी वायरल होगा ही नहीं। तो ये सब पॉइंट्स को आप ध्यान से सुनिए। अगर आपके सामने कोई भी एक पेन और पेपर है तो वहाँ पर आप नोट कर लीजिए आपको क्या करना होगा। आप बहुत सारे क्रिएटर का वीडियो देख चुके हो और वहाँ पर क्रिएटर ने बताया आप ये करो वो करो, आपका वीडियो वायरल हो जाएगा, आपका facebook पेज वायरल हो जाएगा। तो मेरा भी एक बात सुन लो, शायद आपका ये वर्क कर जाए। तो number one, step by step मैं बता रहा हूँ, आप सुनिएगा और नोट कीजिएगा। facebook पर बहुत सारे वीडियो वायरल हो रहे हैं और जो वीडियो आपके नज़र में नया नया वीडियो वायरल हो रहा है एक हफ्ते के अंदर या एक महीने के अंदर, उनमें से कोई भी एक वीडियो को आप वहाँ से डाउनलोड कीजिए। खास करके reels को आप वहाँ से डाउनलोड करो और वहाँ से डाउनलोड करने के बाद आपका नेक्स्ट स्टेप शुरू होगा। और जो जो आप वीडियो डाउनलोड करोगे उनमें से आपको देखना पड़ेगा वो वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। एक reels 14 सेकेंड से आपका डेढ़ मिनट तक होता है और आप नया नया काम करना चाहते हो तो आपको कोई भी reels 20 सेकंड से ज़्यादा अपलोड नहीं करना है, क्योंकि नया पेज का जो ऑडियंस रिटेंशन है उतना ज़्यादा नहीं होता और ऑडियंस रिटेंशन शुरू से ही कम होगा तो facebook के नज़र में वो facebook पेज गंदा है और वो facebook पेज पर ऑडियंस रिटेंशन ज़्यादा नहीं है, मतलब वो facebook पेज बेकार है। तो कोई भी वीडियो को आप डाउनलोड करो यानी कि reels को, और उसके बाद आपका नेक्स्ट स्टेप है कोई भी जो वीडियो एडिटर है मोबाइल पर या कंप्यूटर पर, जैसे इनशॉट है, काइनमास्टर है और अलग-अलग फिल्मोरा, बहुत अलग-अलग जो एडिटर है, आप जिसको पसंद करते हो, जिसमें आपका एडिट करने में प-, सुविधा होता है, उस ऐप्स के अंदर उस reels को आप एडिट करो। लेकिन एडिट में कुछ फंडा है, आपको एडिट कैसे करना है मैं बोल रहा हूँ, अब इमेजिन कीजिए कोई भी वीडियो को आप एडिट कर रहे हो तो वीडियो का जो फुल लेंथ वीडियो है, समझ लीजिए वो वीडियो आपका 20 सेकेंड का है, तो 20 सेकेंड में जो शुरू हो रहा है आपका वीडियो, उसका 1-2 सेकेंड शुरू में उसको कटिंग करके आउट कर दीजिए, ठीक है। और उस वीडियो को लास्ट 2-3 सेकेंड को कट करके आउट कर दीजिए और बीच में कोई भी सीन को काट करके आउट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद वो जो reels है, उस reels के अंदर आपको लगेगा जो ये सीन सबसे बढ़िया है, तो उस सीन को आप काट करके वीडियो का शुरू में यानी कि स्टार्टिंग में उसको कॉपी करके पेस्ट कर दीजिए। वो सीन आपका reels के बीच में भी रहेगा और वो सीन को कट करके शुरू में लगा दीजिएगा। मिनिमम आपका 3 सेकेंड होगा तो चल जाएगा, लेकिन उनमें से कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऑडियंस जब उसको देख रहे हैं तो उसको नज़र में लगना चाहिए जो ये सीन बहुत इंटरेस्टिंग है और ये reels मैं देखूंगा, ठीक है। तो उस सीन को कट करके आप स्टार्टिंग में लगवा दीजिए। और ये जो tips है सिर्फ मेरा ही नहीं, facebook का भी है और इस tips पर मैं काम कर चुका हूँ और ऐसे reels वर्क करते हैं, वायरल होता है। कुछ छोटा-छोटा पॉइंट्स को आप मिस करोगे, वो छोटा-छोटा पॉइंट ही आपका वीडियो को रोक देगा और छोटा-छोटा पॉइंट पर आप ध्यान दोगे तो छोटा-छोटा पॉइंट ही आपका reels को आगे बढ़ाएगा, आपका facebook पेज को वायरल करेगा। तो बात क्या है, वैसे करके आप एडिट करो, लेकिन यहाँ पर एडिट आपका ख़त्म नहीं हो रहा है। मैं वीडियो में दिखा चुका हूँ, बहुत अलग-अलग वीडियो में आपको एडिट कैसे करना है, जैसे एक फीफा वर्ल्ड कप का वीडियो मैं दिखा चुका हूँ, ठीक है। तो उस वीडियो का आप डेमो देख सकते हो, उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट स्टेप जो आता है, आपको वीडियो को यानी कि reels को अपलोड करना होगा। अपलोड करने वक्त उस reels को आपको थोड़ा बहुत वहाँ पर चेंज करना होगा। जैसे आपका नॉर्मल एडिट हो चुका है, उसके बाद आप जब अपलोड करने जा रहे हो तो वहाँ पर बहुत कुछ इफेक्ट्स देखने को मिलेगा। वहाँ पर बहुत सारा टूल्स है, जैसे साउंड मिक्सिंग है, आपका जो टेक्स्ट है और अलग-अलग जैसे बूमरिंग इफेक्ट है। तो आपको वहाँ पर कोई भी पिक्चर इफेक्ट्स यानी कि कलर वगैरह चेंज करना होगा। कोई भी इफेक्ट्स को वहाँ पर आप यूज़ कीजिए। उसके बाद वहाँ पर टेक्स्ट लिखिए, फॉलो मी, या आप लिखिए interesting movie clip, interesting dialogue, interesting लव सॉन्ग, इंटरेस्टिंग, कोई भी आप अपना मन से कोई भी वर्ड वहाँ पर यूज़ कीजिए। मैं एग्जाम्पल के दौरान यहाँ पर कुछ कुछ बात कह चुका हूँ, लेकिन आप अपना मर्जी से आपका वीडियो पर जो कंटेंट है उसके मुताबिक आप वहाँ पर कुछ टाइटल लिखिए। उसके बाद आपका जो वीडियो का मेन साउंड है, अगर वो साउंड आपको facebook से मिल जाए तो बढ़िया है, अगर नहीं मिला तो वहाँ पर आप कोई भी बैकग्राउंड साउंड को वहाँ पर ऐड कीजिए, ठीक है। अगर आपका सॉन्ग है तो वहाँ पर आपका मेन वीडियो जो है उसका सॉन्ग को आप म्यूट कर दो और वहाँ पर facebook से लेकर कोई भी म्यूज़िक को ऐड करो। अगर आपका वीडियो कोई भी मूवी क्लिप है या कोई भी डायलॉग वाला सीन है तो आप काम कीजिए, वहाँ पर आपका जो मूवी वाला साउंड है उसका साउंड को आप ऑफ करके रखिए और बैकग्राउंड में कोई भी साउंड को ऐड करके उसका साउंड को आप लो कीजिए, ठीक है। और ये कैसे करना होगा लास्ट में मैं बताऊंगा, लेकिन पॉइंट्स को आप पहले नोट कर लीजिए और नोट के हिसाब से आप देखिएगा मैं कैसे कैसे बता रहा हूँ, आप कैसे कैसे आपको काम करना होगा। तो दोस्तों आपका वीडियो अपलोड हो चुका है। नेक्स्ट स्टेप जो है आपको वीडियो के लिए कोई भी टाइटल देना होगा। मैं बार बार कह रहा हूँ, जो जो स्टेप्स आपको बता रहा हूँ हर एक स्टेप्स को आप ध्यान से सुनिए और पॉइंट आउट कीजिए। तो आपका नेक्स्ट स्टेप है कोई भी टाइटल, आपका वीडियो के मुताबिक आप कोई भी टाइटल यूज़ कीजिए या जो वीडियो आपने डाउनलोड किया उसी टाइटल को आप कॉपी करके पेस्ट कर दीजिए और टैग्स लगाए जो उसके वीडियो के हिसाब से जा रहा है, या आप जिसका वीडियो डाउनलोड कर चुके हैं उसका वीडियो का टैग्स भी आप लगा सकते हो, लेकिन पूरा नहीं, पूरा लगाओगे तो पकड़े जाओगे। तो आपका टाइटल और टैग्स भी रेडी है। नेक्स्ट स्टेप जो है आपका वीडियो आप पब्लिश करना। जैसे आप वीडियो पब्लिश कीजिएगा तो आपको उस reels को किसी के साथ शेयर नहीं करना है। ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटर यहीं पर गलती करते हैं, वीडियो बनाने के बाद, अपलोड करने के बाद, पब्लिश करने के बाद दोस्तों के साथ शेयर कर देते हैं। गलती यहीं पर है, आपको किसी के साथ शेयर नहीं करना। जो भी लोग देख रहा है, जो भी आपका फ्रेंड्स लोग देख रहा है, देखने दो, खुद से देखने दो, देखना चाहते हो तो देखने दो, लेकिन वीडियो को किसी के साथ शेयर नहीं करना है, खुद से शेयर नहीं करना है। आपका दोस्त लोग शेयर कर सकते हैं, आपका व्यूअर शेयर कर सकते हैं, लेकिन खुद से शेयर नहीं करना है, ठीक है। और लास्ट वाला जो पॉइंट है, ये सबसे खतरनाक पॉइंट है। जो भी कंटेंट आप बना रहे हो वो कंटेंट आपका शेयरेबल कंटेंट होना चाहिए। समझ लो अपने अरिजीत सिंह का कोई भी सॉन्ग को आप चुने हो, वो सॉन्ग आपके लिए बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही मेलोडी है और बहुत ही इंटरेस्टिंग सॉन्ग है, अच्छा सॉन्ग है, लेकिन सिर्फ आपको ही अच्छा लग रहा है, दूसरे को अच्छा नहीं लग रहा है, तो आपका वो वीडियो ज़्यादा चलेगा नहीं। आपको ऐसा एक कंटेंट अपलोड करना होगा जो दूसरे को इंटरेस्टिंग लगे, दूसरे लोग वहाँ पर इंटरेस्ट दिखाए, दूसरे लोग वहाँ पर इंटरेक्ट करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चाहे आपका खुद का वीडियो हो, आप खुद का वीडियो भी अपलोड कर सकते हो। जो भी वीडियो अपलोड करोगे वो इंटरेस्टिंग कंटेंट होना चाहिए। आप जितना भी वीडियो अपलोड कर लो, अगर आपके कंटेंट में कोई दम नहीं है तो आपका वीडियो अपलोड करना, रील्स अपलोड करना बेकार है। तो अच्छा वाला कंटेंट अपलोड करो तभी जाके वो शेयर होगा। नॉर्मली कोई भी वीडियो, कोई भी रील्स अपलोड करने के बाद facebook उसको नॉर्मल रीच दे देते हैं। अगर वो नॉर्मल रीच के अंदर लोगों को पसंद आ जाए तो लोग उसको लाइक करते हैं, ज़्यादा अच्छा लगे तो शेयर करते हैं। तो दूसरे वाला उसका जो दोस्त का दोस्त या व्यूअर्स का दोस्त, उसको भी अच्छा लगा तो वो भी शेयर करेंगे। तो पब्लिक आपका पोस्ट को बूस्ट देंगे अगर आपका कंटेंट अच्छा हो तो। तो दोस्तों कोई भी कंटेंट अपलोड करना है तो शेयरेबल कंटेंट अपलोड करना है। facebook नॉर्मली कोई भी कंटेंट को रीच दे रहे हैं, अगर हर एक कंटेंट आपका नॉर्मल रीच पर जा रहा है, आपका कंटेंट शेयर नहीं हो रहा है, तो आपका वीडियो, आपका रील्स कभी आगे जाएगा ही नहीं। कुछ दिनों बाद आपका जो पेज है या प्रोफाइल है वो रुक जाएगा। वो जितना ही भी वीडियो अपलोड कर लो, शुरू शुरू में आपका रील्स पाँच हज़ार, दस हज़ार, दो हज़ार, एक हज़ार ऐसा व्यूज़ आएंगे और धीरे धीरे अगर उसका कोई शेयर नहीं बढ़ा तो वो धीरे धीरे करके बीस पच्चीस में आ जाएगा। तो ये मेरा रिसर्च किया हुआ कंटेंट है। तो मैं आपको बता रहा हूँ, जो वीडियो अपलोड करना चाहते हो वो वीडियो का रील्स या वो वीडियो या रील्स आपको शेयरेबल अपलोड करना होगा, नहीं तो आपका काम करना बेकार है, आपका टाइम वेस्ट होगा। मैं आपको डीमोटिवेट करना नहीं चाहूँगा, लेकिन आपको मोटिवेट करने के लिए मैं कह रहा हूँ, जो भी कंटेंट आप अपलोड करना चाहते हो वो कंटेंट आपका शेयरेबल कंटेंट होना चाहिए। और शेयरेबल कंटेंट वही होता है जो लोग वहाँ पर ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाए। जो वीडियो आप डाउनलोड किया उस वीडियो को अगर ज़्यादा शेयर हुआ है तो उस वीडियो को आप डाउनलोड करके अपलोड कर दो। और उससे पहले आप देख लीजिए आपको रील्स को आप कैसे डाउनलोड करना होगा और कैसे आप अपलोड करना होगा, सब कुछ मैं अभी बताऊँगा। तो दोस्तों देखो, यहाँ पर बहुत सारा रील्स है। अपना facebook आईडी में जाकर आप रील्स को डाउनलोड कर सकते हो, जो भी रील्स आपको चाहिए। लेकिन उससे पहले आपको देखना होगा कौन सा रील्स आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए तो बहुत सारे रील्स है, लेकिन आपको देखना होगा कौन सा रील्स डाउनलोड करना है, एक से कितना कमेंट है, कितना शेयर है। और उसके बाद आपको उसी रील्स को आपको डाउनलोड करना होगा जो आपका ऑडियंस, आपका दोस्त उसको पसंद करे। जैसे नॉर्मली लोग एंटरटेनिंग वीडियो, कोई भी एंटरटेनिंग शो, फीफा, क्रिकेट या एनिमेशन वीडियो, लेकिन सबसे ध्यान देने वाला जो बात है वो रील्स कितना शेयर है। तो डाउनलोड करने के लिए आप एक काम कीजिए, यहाँ पर जैसे एक रील्स को मैं चुन रहा हूँ, यहाँ से आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पर टैप करो तो कॉपी लिंक करो, प्ले स्टोर से ही मिल जाएगा। कोई भी स्टेटस वाला या कोई भी facebook वाला वीडियो आप डाउनलोड कर सकते हो। तो एफ बी डाउनलोडर जो है, एफ बी वीडियो डाउनलोडर पर जाओ, कोई भी ऐप्स को आप डाउनलोड करो। और मेरे हिसाब से जो मुझे अच्छा लगा उस ऐप्स को मैंने डाउनलोड किया और आपको उसी ऐप्स को डाउनलोड करना है जिस ऐप्स का रेटिंग ज़्यादा है। देखिए 4.8 है, ठीक है, इसका देखिए 4.6 है। जिसका रेटिंग ज़्यादा होता है लोगों के हिसाब से, सबके हिसाब से वो ऐप्स ज़्यादा यूज़फुल होता है, ठीक है। तो मैं अपना प्रोफाइल पर या मोबाइल पर उस ऐप्स को डाउनलोड करके रख चुका हूँ। तो उस ऐप्स के अंदर मैं जाऊँगा और मेरा कॉपी हुआ जो कॉपी किया हुआ लिंक है यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर पेस्ट लिंक पर क्लिक करूँगा, टैप करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली पेस्ट हो जाएगा और वो वीडियो यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ऑटोमेटिकली आ गया तो दो अलग-अलग फॉर्मेट आया है। ऊपर में आया वो 9.36 MB का और नीचे वाला जो है 22.13 MB। आपको जो वाला चाहिए वो वाला आप डाउनलोड कर सकते हो। तो मुझे HD वाला चाहिए। जो वीडियो आप अपलोड करोगे उसका जो क्वालिटी है अच्छा होना चाहिए। तो यहाँ पर 22.13 MB का वीडियो मैं यहाँ पर डाउनलोड करूँगा और वीडियो यहाँ पर डाउनलोड होने लगेगा, डाउनलोडिंग, ठीक है। देखिए यहाँ पर वो धीरे धीरे डाउनलोड हो रहा है और वीडियो भी यहाँ पर शो होने लगा, ठीक है। तो यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है। जैसे ही ब्लू कंप्लीट हो जाएगा, ब्लू कलर, आ, समझ लीजिएगा वीडियो डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। उसके बाद सॉरी, इसको डाउनलोड होने दीजिए। तो डाउनलोड कंप्लीट, यहाँ पर देखिए डाउनलोड सक्सेसफुली, ठीक है, ऐड आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद मुझे क्या करना होगा, इसको एडिट करना होगा। तो दोस्तों उसके बाद मैं इसको एडिट करूँगा। एडिट करने के लिए इनशॉट ऐप पर मैं ले चुका हूँ। इनशॉट ऐप reels एडिट करने के लिए मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। ये मेरा प्रो वर्जन है, आप नॉर्मली इसको ले सकते हो, आपका जो प्ले स्टोर है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो और प्रो वाला वर्जन चाहिए तो आप खरीद सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे इसको एडिट करना है। जैसे मैंने बताया था कोई भी वीडियो को आपको एडिट करना होगा तो शुरू में आपको दो सेकेंड तीन सेकेंड आपको काट देना होगा। अगर अच्छा वाला सीन हो तो, तो आप सोच समझ के काटिएगा। तो यहाँ पर पहले कुछ सेकंड मैं काट रहा हूँ और लास्ट वाला क्वेश्चन को मैं यहाँ पर इसको काटिंग कर रहा हूँ। यहाँ पर जो स्प्लिट वाला ऑप्शन है जहाँ पर मैं टैप कर रहा हूँ बार बार, ये वाला जो है इसको कटिंग करने के लिए दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ स्प्लिट करने के बाद। और यहाँ पर बीच वाला जो सीन है पहले वीडियो का आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पर बीच वाला सीन को मैं यहाँ पर काट रहा हूँ, ठीक है। और बाकी सीन के अंदर जो अच्छा लग रहा है उस सीन को मैं कटिंग करके वहाँ पर पेस्ट करूँगा। जैसे ये वाला सीन है तो इसको मैं कटिंग करूँगा, ठीक है। इसको कटिंग करके इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद ये जो डुप्लीकेट वाला ऑप्शन है यहाँ पर टैप कीजिए, वो तो डुप्लीकेट हो गया। इसको टैप कीजिए तो सब क्लिप छोटा हो जाएगा। उसके बाद इसको टैप करके लेफ्ट साइड में ले आए, ठीक है। तो वैसे करके आप reels को कॉपी कर सकते हो, ठीक है। और इसके ऊपर कोई कलर डालना है, कोई आपका फ़िल्टर डालना है तो यहाँ पर टैप करो और यहाँ पर कोई भी फ़िल्टर को आप चुन लो। जैसे ये वाला फ़िल्टर मैंने चुन लिया, या दूसरा कलर भी आप चुन सकते हो, ये वाला मैंने चुन लिया। और यहाँ पर डबल क्लिक जो है यहाँ पर टैप करोगे तो हर एक क्लिप के ऊपर ये इफेक्ट्स, ये फ़िल्टर अप्लाई हो जाएगा। तो ये देखो सब क्लिप के ऊपर ये फ़िल्टर अप्लाई हो गया। अगर आप दूसरे क्लिप के लिए दूसरा फ़िल्टर ऐड करना चाहते हो तो दूसरे क्लिप पर टैप करो या दूसरा आप फ़िल्टर को ऐड कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद जो आपका काम है, यहाँ पर देखिए एक कोई थंब कुछ दिखा रहा है, स्टिकर जैसे दिखा रहा है, तो जिसका लोगो है इसको आपको हटाना होगा। तो आप इसको कैसे हटाएगा, इसके लिए आपको स्टिकर सेक्शंस में आप जाओ और यहाँ पर आप शेयर वाला इसको आप ले लो और इसको आप यहाँ पे पेस्ट कर दो। अगर वो मूविंग वाला है तो आप दूसरा रील्स को अपलोड कीजिएगा, नहीं तो ये जो स्टिकर है या वाटरमार्क है इसके वजह से आपका पेज पर असर पड़ सकते हैं। तो ये आपका जो रील्स है ये रेडी हो चुका है। उसके बाद आपको इस रील्स को अपलोड करना होगा। तो अपलोड करने के लिए क्या करना होगा, आपको पहले इसको सेव करना होगा। इसको आप सेव कीजिए, ठीक है। तो सेव हो चुका है, सॉरी सेव हो रहे सेव हो रहा है। और जितना ज़्यादा लंबा होगा, जितना एमबी का होगा, वो सेविंग होने में उतना ज़्यादा समय लगेगा। तो दोस्तों वीडियो सेव हो चुका है। उसके बाद आपको वीडियो को अपलोड करना होगा। अपना प्रोफाइल पर आप जाओ, ठीक है, और वीडियो को अपलोड करो। दोस्तों जैसे आपने रील्स अपलोड किया, अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर कोई भी ऑडियो लगाना हो, कोई भी सॉन्ग लगाना होगा, तो आपका जो काम है यहाँ पर सॉन्ग ऐड करना होगा। सॉन्ग ऐड करने के लिए ऑडियो में जाओ, वही यहाँ पर ऐड म्यूज़िक में जाओ, यहाँ पर कोई भी सॉन्ग को आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सर्च कर रहा हूँ एस आर के, ठीक है। तो एस आर के हिसाब से, शाहरुख खान के हिसाब से यहाँ पर गाना आ जाएगा, बादशाह ओ बादशाह।
बस रब के आगे झुकता मेरा।
और यहाँ पर म्यूज़िक में जैसे ही मैंने टैप किया, यहाँ पर टैप करने के बाद आपको अपना ऑडियो का साउंड बढ़ाना है तो ऐसे कीजिए, घटाना है तो ऐसे कीजिए। और यहाँ से नीचे वाला जो ऑप्शन है, नीचे वाला से आप रील्स का जो facebook से आप गाना ले रहे हो उसका साउंड आप आगे पीछे या कमा सकते हो और बढ़ा भी सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर आप वॉइस ओवर भी कर सकते हो, तो ऐड करो। ऐड करने के बाद यहाँ पर कोई भी स्टिकर लगाना तो स्टिकर में आप जाओ, स्टिकर को यूज़ करो, ठीक है। और यहाँ पर आप कोई भी टेक्स्ट यूज़ करो, टेक्स्ट यूज़ करना मस्ट, ठीक है। और इफ़ेक्ट्स भी लगा सकते हो, जैसे मैं यहाँ पर ये इफ़ेक्ट्स को यूज़ कर रहा हूँ। जैसे यूज़ किया उसके बाद आपका जो काम है यहाँ पर आपको कोई भी टाइटल लगाना होगा। जो भी टाइटल लगाओगे, कोई भी खास टाइटल लगाओ, जैसे एस आर के हाउस नॉर्मली मैं एक नाम दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद एक लोगो लगाना है, कोई भी करके आप ऐसे लाभ हार्ट्स वाला लोगो मैं लगा रहा हूँ, इमोजी। उसके बाद यहाँ पर आप टैग लगाना है, जो reels मैंने डाउनलोड किया था उस reels का टैग्स भी आप लगा सकते हो, अपना मन पसंद का जो वायरल टैग्स है उसको भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं ऐसे करके अप्लाई कर रहा हूँ टैग्स reels शॉर्ट्स, ठीक है। जैसे हैशटैग लगाओगे आपके सामने बहुत सारा अलग अलग आ जाएगा शॉर्ट्स एस आर के, उसके उनके नाम से कुछ भी टैग्स लगाना होगा, ठीक है। एस आर का फ़ैन, ऐसे करके कोई भी टैग्स लगाओ, आप मैक्सिमम चार पाँच टैग्स लगाओ, मिनिमम दो टैग्स लगाओ, ठीक है। उसके बाद आपका काम होगा वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन है पब्लिक और फ्रेंड, और आपको reels का व्यूज़ चाहिए तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, ऐसे कम करना होगा तो आपको पब्लिक रखना होगा। और ये ज़रूर चेक कीजिएगा आपका जो reels का प्राइवेसी हो कहाँ तक है, किसके लिए, पब्लिक के लिए है, फ्रेंड्स के लिए है, नहीं एक्सेप्ट फ्रेंड्स, किसी फ्रेंड्स को आप दिखाना नहीं चाहते हो तो उसके बाद आपका काम है कोलाबरेटर का ऑप्शंस आपके लिए नहीं है, क्योंकि जो बिगिनर है उस उनको ये ऑप्शंस यूज़ नहीं करना चाहिए, खुद से ही अपना फॉलोअर्स जुगाड़ करना चाहिए। उसके बाद शेयर नाउ के नाउ में आप टैप कीजिए और आपका reels चला जाएगा। आपको उसके बाद reels के ऊपर ध्यान देना नहीं है, ऑटोमेटिकली जो होगा वो दिखा जाएगा। दोस्तों वीडियो को अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और लास्ट में आपको बता रहा हूँ, दो दिन पहले मेरा एक नया वीडियो भी वायरल हो गया है और उसका वजह है शेयरेबल कंटेंट है। और वो कंटेंट क्या है, मैंने कैसे बनाया था और किस टॉपिक पर बनाया था, मैं नेक्स्ट वीडियो पर आपको बताऊंगा।